जैसरी राम प्रेमी भग जनो आज हम आपको बताएंगे कि निरंतर प्राण जप यानि स्वासों का जप करने से कितने अदबुत लाव आपको प्राप्त होते हैं इसी को प्राण जप बोलते हैं इसी को अजपा जप बोलते हैं और यानि कि स्वासों के द्वारा किया जाने जप जिसकी चर्चा हम अपने कई वीडियो में कर चुके हैं चार प्रकार के जो जप होते हैं वाचिक उपानसू मानसिक और ये प्रान जप यानि की अजपा जप स्वासों के द्वारा किया जाने वाला चारों प्रकार के जप में सबसे सर्वत्तम जप होता है प्रान जप य करोगे नहीं स्वे मैहसूस नहीं करोगे तब तक वह प्राण जब नहीं माना जाता तो जो भी इसको कुछ दिन भी अगर निरंतर कर लेता है तो फिर कोई भी कार्य असंबव नहीं है क्योंकि यह जब है इतना शक्ति साली इस जब के करने से सभी बिमारियां धीरे धीरे बिल्कुल स्वेते ही जड़ से चली जाती है इस जब के करने से आपको अदभुत शांती मिलती है आपका मन जिसको कोई एकागर नहीं कर सकता लेकिन अगर आप ये जब करेंगे अभ्यास के द्वारा धीरे धीरे आप का मन काबू में आने लग जाएगा और इस जब के इतने अद्भूत लाब है कि अगर इस जब को ठीक से करोगे तो अतिशिग्र आप प्रमात्मा को प्राप्त कर सकते हो अपनी अंदर की आरी सोई हुई शक्तियों को इसी जब के द्वारा जगा सकते हो अब देखो M-K-A-Y नाम से ये ID है इन्होंने कमेंट किया है इनको डिप्रेशन की बिमारी थी मानसिक रोग था जो कि केवल एक महिना स्वासों के द्वारा जब करने से इनका ये रोग ठीक हो गया है इतना अद्भूत लाब मिला है इन्होंने कमेंट करके बताया इसके लिए मैं इनका धन्यवाद करती हूँ क्योंकि ये जब ऐसे कमेंट आप करते हो तो औरों को भी लाब मिलता है उस कमेंट को पिन करती हूँ और वीडियो बनाने की भी पूरी-पूरी कोशिस करती हूँ ताकि आप सब भी जान सकें और लाब प्राप्त कर सकें और भी किसी को कोई लाब प और मैं सांसों के राम और मानशिक जप करता हूँ, राम नाम का जप आप मानोगे नहीं, मैं पांच साल में पहली बार इतना खुश रहने लगा हूँ, और काम में भी दिल लगता है, आपने मुझे दूसरी लाइफ दी है, इसलिए आप मेरी दूसरी माँ हो, अब तो इसने स प्रेशन जो है प्रमानेंट चला गया, और ये बिल्कुल खुश रहने लगे, हर काम करने में मन लगता है, तो इतने अदबुत लाब है, और अदबुत लाब तो हर किशी को मिलते हैं, जो भी इसका जाप अगर कर रहा है, तो लेकिन सब कोई कमेंट करके नहीं बताते हैं इसके इतने अदबुत लाब हैं, इसकी मैंने अजपा जब सरवत्तम जफ़ वीडियो चैनल पे अपलोड कर रखी है, और भी मैं बहुत सारे वीडियो में आपको बताती हूँ कि राम नाम के साथ किस प्रकार आपको स्वासों का जब करना है, सोहंग के साथ आप करें तो और भी ज़्यादा लाब होता है, क्योंकि सोहंग हमारे स्वासों में प्राकरतिक रूप से आवा जाती है, सोहंग की, लेकिन जिसका जहां विश्वास है वो उसी तरह से जब करो, कोई प्रोब्लम नहीं है, कहीं आप यह सोचो कि हम राम नाम का करते हैं, थोड़े से दिन नहीं जेश्री राम प्रेमी बगतों